Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे SEMISOLID DOSAGE FORM के बारे में और हम सीखने वाले हैं ointment, cream and paste के बारे में। तो SEMISOLID DOSAGE FORM के अंदर सबसे ज़्यादा जो यूज़ होने वाले कोई डोजेस फॉर्म हुए तो वो है ointment है, फिर cream है और paste. तो ये तीनों के बीच में डिफरेंस क्या है तो वो हम सीखेंगे ये VIDEO LECTURE में और जानेंगे उनके यूज़ वगैरह के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL, TEST SERIES, VIDEO LECTURE PharmaRocks के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो ज़रूर डाउनलोड से करें PharmaRocks का Android application Google Play Store पर से। अगर आपके पास iPhone है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करें SEMISOLID DOSAGE FORM के बारे में। तो SEMISOLID DOSAGE FORM are dermatological product and apply to the skin for therapeutic और protective और cosmetic functions like cream, ointment, gel and paste. तो जैसे कि कोई cream आप यूज़ करते हैं, कोई ointment है, कोई gel है या फिर paste जो आप स्किन ऊपर अप्लाई करते हैं और उनका एक तीन मेन फंक्शन होते हैं। एक तो therapeutic function कि आप कोई डिसीज़ या डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट के लिए आप उसको यूज़ करेंगे, कि लाइक कोई fungal इन्फेक्शन हुआ है और fungal इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए कोई आप एंटी fungal cream जो यूज़ कर रहे हैं। उसी तरह से कोई protective, तो स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए आप कोई ointment वगैरह यूज़ करते हैं। एंड साथ ही cosmetic फंक्शंस के तौर पे आप कोई paste यूज़ करते हैं, कोई gel यूज़ करते हैं। तो इस तरह से ये SEMISOLID DOSAGE FORM usually जो हम कहें तो एक्सटर्नल प्रिपरेशन होती है। किस टाइप की प्रिपरेशन? एक्सटर्नल प्रिपरेशन की, जो आपके स्किन के लेयर्स के ऊपर आप जो है वो अप्लाई करते हैं, एक्सटर्नल preparations कहे जाते हैं। एंड इनकी जो हम कंसिस्टेंसी की जो बात करें तो Semi solid होते हैं, मतलब कि उनके जो हम इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो उनके अंदर सॉलिड टाइप के इंग्रेडिएंट्स भी यूज़ होते हैं और साथ ही साथ उसके अंदर ये वाला जो आप देख रहे हैं दैट इज़ ए लिक्विड, और एक इंग्रेडिएंट्स होते हैं सॉलिड टाइप के इंग्रेडिएंट्स, दूसरे इंग्रेडिएंट होते हैं लिक्विड टाइप, और दोनों को यूज़ करके जो आप preparations बनाते हैं वो बनते हैं Semi solid. कैसे बनते हैं? Semi solid. ना प्रॉपर लिक्विड है ना प्रॉपर सॉलिड है, उन दोनों के बीच की जो कंडीशन वाले जो डोजेस फॉर्म तैयार होते हैं that are a SEMISOLID DOSAGE FORM. तो जानते हैं और उनके बारे में।
तो pharmaceutical preparations for treatment of condition such as rashes, कि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो अलग अलग स्किन डिसीज़ होती है उसमें जो स्किन के ऊपर आपको rashes होते हैं, स्किन इरिटेशंस होते हैं, stings वगैरह जो होते हैं, फिर fungal infections वगैरह को ट्रीट करने के लिए हम जो अलग अलग क्रीम्स यूज़ करते हैं, ointment, gel, तो इस टाइप के ये फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन है कि जो मेडिकली भी यूज़ होते हैं, कि जो उनका therapeutic use कहा जाता है, और जो विंटर सीजन्स वगैरह में आप जो कोल्ड cream वगैरह यूज़ करते हैं तो वो वो स्किन protective का काम करेगा। कुछ ऐसे क्रीम्स होते हैं कि जो cosmetic के तौर पे यूज़ किए जाते हैं। तो इस तरह से ये SEMISOLID DOSAGE FORM तैयार होते हैं and are normally apply in the form of cream और ointment as this provide an effective mean delivering the active ingredient directly into the required area कि जो भी आपको अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे आप डायरेक्टली उनको अप्लाई कर सकते हैं। तो simple SEMISOLID DOSAGE FORM जो है वो एक्सटर्नल preparations के लिए बनाए जाते हैं, कुछ थेराप्यूटिकली, कुछ protective एंड cosmetic function देते हैं। तो जो हमें डिफरेंस सीखना है अच्छे से कि ointment, cream एंड paste ये तीनों अलग अलग तौर पे यूज़ किए जाते हैं, कुछ cosmetic के तौर पे भी यूज़ होते हैं, थेराप्यूटिकली भी यूज़ होते हैं and also as a protective. तो सबसे पहले आप ointment के अंदर जो पॉइंट है वो समझिए। तो ointment are soft. Ointment कैसे होते हैं? तो यूजुअली they are soft. कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि ointment कैसे है तो सॉफ्ट लिखा है। SEMISOLID preparations meant for external application, मतलब कि आपके स्किन के जो एक्सटर्नल लेयर है वहाँ पे आप अप्लाई करते हैं टू द स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन। तो SEMISOLID प्रिपरेशन के जैसे कि आप यहाँ पे नीचे डायग्राम्स के अंदर देख रहे हैं कि ये वाला जो पेट्रोलियम जेली जो हम देखते हैं, वैसलीन वगैरह जो होता है, तो वो ointment का काम करते हैं कि वो ointment हम कह सकते हैं। Cream के अंदर आप देखो तो क्रीम्स आर SEMISOLID, ये भी SEMISOLID ही है, but they are one type of emulsion for external application and are generally of softer consistency and lighter than ointment. मतलब कि आप उनको वेट के अंदर देखो तो काफ़ी लाइट वेट रहता है उनका कंपेयर टू द ointment के। कंपेयर ointment के कंपेयर के अंदर काफ़ी लाइट रहती है उनकी कंसिस्टेंसी, एज वेल एज काफ़ी सॉफ्ट होते हैं कि ये जो आप ointment जो के कंपेयर में कि ये ointment और उसके कंपेयर में आप ये वाला cream देखें तो cream जो है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है कंपेयर टू द ointment. जैसे आप कोई कोल्ड cream यूज़ करते हैं, मॉइस्चराइजिंग cream वगैरह यूज़ करते हैं, तो वो काफ़ी सॉफ्ट होते हैं कंसिस्टेंसी के अंदर और काफ़ी लाइटर preparations होती है कंपेयर टू द ointment. और ये जो इमल्सन इसलिए बनाए जाते हैं कि जो हम सेकंड पॉइंट इनका सीखेंगे कि उनकी जो मेथड ऑफ प्रिपरेशन है वो एक टाइप के इमल्सन्स कहे जाते हैं कि जैसे oil in water, water in oil emulsion, तो इस तरह से होती है ये क्रीम्स। फिर paste के अंदर समझे तो paste के अंदर आप जस्ट एक इमेजिन करें कि जो टूथपेस्ट वगैरह जो होती है उसको इमेजिन करोगे तो आपको पता चलेगा कि paste are external application and high proportion of finely powder medicaments, कि पाउडर की हुए जो मेडिसिन्स होते हैं, अलग-अलग ड्रग प्रोडक्ट्स होते हैं, वो कोई सूटेबल SEMISOLID बेस के अंदर, अ, मिक्स करके ये paste जो है वो बनाए जाते हैं। कि जैसे आप टूथपेस्ट यूज़ करते हैं नॉर्मल, तो उसके अंदर अलग-अलग इंग्रेडिएंट, उसमें सबसे ज़्यादा कैल्शियम कार्बोनेट वगैरह होता है। तो ऐसे अलग-अलग जो पाउडर इंग्रेडिएंट्स जो है वो किसी सूटेबल SEMISOLID बेस के अंदर मिक्स करके ये paste वगैरह बनाए जाते हैं। फिर हम देखें दूसरा डिफरेंस ये तीनों के बीच में, तो ointment के अंदर आप सबसे पहले समझो तो ointment usually contain the medicament which is either dissolve और suspended in a suitable base ingredient like petroleum jelly type base. कि यहाँ पे देखो आप ये वॉच ग्लास के अंदर पेट्रोलियम जेली जो है वो ली हुई है। तो अब क्या करेंगे, ointment बनाने के लिए ये जेल के अंदर थोड़ा सा हम उसको मेल्ट करेंगे और मेल्ट करने के बाद उसको उसके अंदर जो मेडिसिन है कि लाइक आपको डाइक्लोफेनेक सोडियम का ointment बनाना है, फिर क्लोरल हाइड्रेट का बनाना है, बोरिक एसिड है, कोई एंटी फंगल एजेंट है, ऐसे जितने भी अलग-अलग मेडिकेटेड एजेंट है उनका समझो कि आपको ointment बनाना है, कोई पेन रिलीफ आपको ointment बनाना है तो वो रिलेटेड इंग्रेडिएंट्स आप उसके अंदर मिक्स करोगे तो इस तरह से ये ointment तैयार होता है। फिर cream की हम बात करें तो क्रीम्स बनाए जाते हैं इमल्सिफिकेशन टेक्निक से। तो creams are usually a emulsion time preparation, कि जो इमल्सन्स बनाए जाते हैं कि oil in water and water in oil type of emulsions जो होते हैं उस टाइप से ये बनाए जाते हैं कि उसके अंदर एक इंग्रेडिएंट रहता है कि एक फेज़ रहता है वाटर फेज़ रहता है, दूसरा फेज़ रहता है ऑयल फेज़, और ऑयल एंड वाटर दोनों को इमल्सिफाइंग एजेंट यूज़ करके अच्छे से इमल्सिफाई किया जाता है और उस तरह से तैयार होते हैं ये cream. And creams is a preparation usually application to the skin, कि स्किन के ऊपर ही हम अप्लाई करते हैं एक्सटर्नल preparations के तौर पे। Paste की हम बात करें तो paste are prepare by mixing of different solid ingredient, बहुत सारे अलग-अलग सॉलिड इंग्रेडिएंट के लाइक ingredient 1 है, ingredient 2, 3, 4, ऐसे चार पांच इंग्रेडिएंट अच्छे से क्या किए जाते हैं, पाउडर किए जाते हैं, उनको पाउडर करने के बाद अच्छे से उनका फाइन पाउडर बनाया जाता है, लाइक वन ट्वेंटी मैस वाला फाइन पाउडर बनाया जाता है और ये फाइन पाउडर को अच्छे से मिक्स करके उनके अंदर जो SEMISOLID बेस है वो मिक्स किया जाता है एंड उनकी जो कंसिस्टेंसी जो है वो मेंटेन की जाती है। उसके कारण हम कहें तो उसके अंदर हायर सॉलिड होता है एंड लेस लिक्विड पोर्शन, मतलब कि पाउडर काफ़ी ज़्यादा होते हैं कि जो सॉलिड हो गए और जो लिक्विड पोर्शन जो इतना ही ऐड किया जाता है कि जस्ट आप उसको ऐसे कंसिस्टेंसी दे सके कि ये जो आप टूथपेस्ट देख रहे हैं तो ऐसे कंसिस्टेंसी मेंटेन हो, उतना ही हम उसके अंदर लिक्विड पोर्शन या फिर जो हम SEMISOLID बेस की बात करते हैं वो उसके अंदर मिक्स करते हैं। तो ये है paste. फिर हम तीसरा डिफरेंस देखें तो ointment जो है, तीसरे डिफरेंस के अंदर ointment में आप अच्छे से देखिए तो solid content is less, drug is mix with semi solid ointment base. कि SEMISOLID DOSAGE FORM तो बनता ही है बट उसके अंदर जो सॉलिड कंटेंट होता है काफ़ी लेस होता है, काफ़ी कम अमाउंट में सॉलिड्स रहते हैं एंड उनको मिक्स किया जाता है किसी भी सूटेबल ointment बेस के अंदर। जैसे कि हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा कि जैसे ये पेट्रोलियम जेली है तो पेट्रोलियम जेली के अंदर प्रॉपर ड्रग मिक्स कर दी जाती है, तो पेट्रोलियम जेली का कंपोजिशन ज़्यादा होगा, ड्रग काफ़ी कम अमाउंट में होगी, तो less drug is mix with semi solid ointment base. और उसका एग्जाम्पल देखो तो जो पेन रिलीफ बाम होते हैं, पेन रिलीफ ऑइंटमेंट्स होते हैं कि आप जो आयोडेक्स प्रिपरेशन जो यूज़ करते हैं वो भी एक टाइप का ointment ही है। फिर हिमालय का जो पेन रिलीफ बाम आता है वो भी एक टाइप का ointment टाइप ही preparations कहे जाते हैं। फिर cream की हम बात करें तो जो आप विंटर सीजन्स में कोल्ड cream यूज़ करते हैं, फिर वेनिसिंग cream वगैरह यूज़ करते हैं कि आप देखो पॉन्ड्स के ये वेनिसिंग cream और ये वाला कोल्ड cream की, यहाँ पे उसके लेबल के ऊपर भी लिखा है कि ये कोल्ड cream है और ये वेनिसिंग cream है। तो वेनिसिंग cream, कोल्ड cream वगैरह जो हम कहें तो they are a cream type preparation और solid content is very less as they are emulsion. कि इसके अंदर सॉलिड कंटेंट बहुत कम होता है बिकॉज पहले से ही जब उनके preparations तैयार की जाती है तो सॉलिड को अच्छे से मेल्ट कर दिया जाता है एंड फिर उनका इमल्सन बन जाता है। तो इमल्सिफिकेशन के कारण सॉलिड कंटेंट काफ़ी कम होता है क्रीम्स के अंदर। और दूसरी ओर हम देखें paste के अंदर तो ऑइंट और ointment एंड cream ये दोनों को कंपेयर में सबसे ज़्यादा सॉलिड कंटेंट जो है वो है paste के अंदर। The solid content is more in paste compare to other semi solid dosage form. जितने भी दूसरे SEMISOLID DOSAGE FORM है उनके कंपेयर में सबसे ज़्यादा सॉलिड कंटेंट जो है तो वो है paste के अंदर की। जस्ट हम एज अ स्टेटिस्टिक्स के तौर पे हम देखें तो ointment जो है उसके अंदर one to two percent solid content रहते हैं, यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लेस देन वन परसेंट भी आप कह सकते हैं। और paste के अंदर आप देखो तो कई बार सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट जितना सॉलिड कंटेंट उनके अंदर रहता है। तो ointment किस कुछ ointment होते हैं कि जिसके अंदर आप देखो ड्रग तो वन टू टू परसेंट जितनी ही ड्रग होती है, बाकी का सब ointment बेस होता है। क्रीम्स के अंदर काफ़ी कम अमाउंट में सॉलिड्स होते हैं बिकॉज वहाँ पे इमल्सिफिकेशन हो जाता है। और paste के जैसे कि आप टूथपेस्ट बनाई जाती है, जिंक जिलेटिन paste बनाई जाती है, तो उनके अंदर सॉलिड कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा सॉलिड कंटेंट उनके अंदर प्रेजेंट होता है और सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट भी आप कुछ केसेस के अंदर कह सकते हैं। फिर चौथा डिफरेंस देखें तो ointment आर वेरी ग्रीसी, कि देखो यहाँ पे ये जो फिंगर के ऊपर ये ointment लिया हुआ है कि लाइक डाइक्लोफेनेक का आपने कोई ointment लिया है तो काफ़ी ग्रीसी रहता है। ग्रीसी मतलब कि ऑयलीनेस जो है वो हम कहते हो, ऑयली जो हम कहते हैं कि ऑयली preparations, तो काफ़ी ऑयली preparations रहते हैं ये बिकॉज उनके अंदर जो बेस है वो काफ़ी ज़्यादा है, ड्रग काफ़ी कम है और जो बेस होता है वो ऐसे बेस होते हैं कि जो ऑयली बेस होते हैं लाइक पेट्रोलियम जेली, तो वो ऑयलीनेस प्रोड्यूस करते हैं and produce greasy layer on skin. किस जो स्किन पर आप समझो कि उसको आप अप्लाई करोगे, स्प्रेड करोगे तो एक ग्रीसी लेयर तैयार करेगा ointment. जबकि क्रीम्स जो है वो नॉन ग्रीसी कही जाती है। नॉन ग्रीसी मतलब कि they absorbs in the skin layer to make the skin smooth and moisturise. कि जब आप कोल्ड cream यूज़ करते हैं, moisturising cream as well as जो वेनिसिंग cream, तो ये क्या हो जाता है कि जो स्किन के लेयर के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाते हैं और उनका एक लेयर ऐसा बन जाता है कि आपको दिखेगा ही नहीं कि ना ही कोई ऑयलीनेस प्रोड्यूस करेंगे और ना ही कोई अपना लेयर छोड़ेंगे, बिकॉज वो अच्छे से एब्जॉर्ब्स हो जाते हैं स्किन के लेयर्स के अंदर, इसके कारण उनको नॉन ग्रीसी कहा जाता है। अब paste की हम बात करें तो paste are less greasy, do not produce any oiliness on a skin surface. कि स्किन के सरफेस के ऊपर कोई ऑयलीनेस वगैरह वो प्रोड्यूस नहीं करते, कि कोई ऑयलीनेस जैसा ही नहीं होता। जस्ट बिकॉज देखो कि आप टूथपेस्ट यूज़ करते हैं तो टूथपेस्ट के अंदर ऑयल कंटेंट बहुत कम होते हैं। उसी तरह से ये जिंक जिलेटिन paste होती है, उसमें भी ऑयल कंटेंट काफ़ी कम होने के कारण ये काफ़ी लेस ग्रेसी preparations हम कहते हैं। फिर बात आते हैं पांचवें पॉइंट के अंदर डिफरेंस की, तो सबसे पहले अब उनके एक्शंस देखें तो ointment जो है वो इमोलिएंट के तौर पे काम करता है कि स्किन के ऊपर एक ऑयली ग्रीसी लेयर बनाता है कि जो प्रिवेंट करता है स्किन का मॉइस्चर, कि जो विंटर सीजन के अंदर समझो कि आपको स्किन का जो मॉइस्चर बनाए रखना है तो ऐसे ointment के लाइक पेट्रोलियम जेली आप यूज़ करते हैं, वैसलीन वगैरह, तो वैसलीन क्या करेगा कि आपके स्किन के लेयर के, आपके स्किन के जो लेयर्स है उनके ऊपर एक अपना ग्रीसी लेयर तैयार कर देगा, जिसके कारण जो मॉइस्चर है वो आपके स्किन का लॉस नहीं होगा और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा आपके स्किन को। इसी के लिए देखो उसके यहाँ पे लिखा है प्रोटेक्शन एंड इमोलिएंट एक्शन, के मॉइस्चर भी प्रोवाइड करेगा, ऑयलीनेस देगा आपके स्किन को और उसको प्रोटेक्ट करेगा। उसी तरह से क्रीम्स जो है use in a treatment of dry skin and as a skin moisturisers. तो जो normal cold cream, vanishing cream का तो आपको पता ही है कि जो स्किन मॉइस्चराइजर्स के तौर पे काम करते हैं, ड्राई स्किन को ट्रीट करने के लिए यूज़ करते हैं। बट जो मेडिकेटेड क्रीम्स होते हैं कि जो अलग अलग स्किन डिसीज़ के अंदर यूज़ किए जाते हैं, लाइक क्लोसिप का ये जो cream आप देख रहे हैं क्लोट्राइमाजोल, तो वो वजाइनल इन्फेक्शंस के लिए ट्रीट किया जाता है। अलग अलग समझो कि कोई fungal infections होते हैं तो यहाँ पे लिखा है कि broad spectrum antibiotic with fungicidal action, कि जितने भी अलग अलग fungal infection होते हैं उसमें भी ये cream अप्लाई की जाती है, काफ़ी फास्ट एब्सॉर्ब हो जाती है और उसकी एक्शन भी आपको जल्दी से मिलती है। जबकि ये जो paste होते हैं यूजुअली प्लास्टर और prepare for protective action rather than therapeutic action. तो ये तो टूथपेस्ट की बात है, बट जो हमने जिंक जिलेटिन paste की बात की तो जिंक जिलेटिन paste एक प्लास्टर का काम करता है कि जो भी आपको अफेक्टेड एरिया के लाइक समझो कि लेग्स में कोई प्रॉब्लम है तो वहाँ पे एज अ प्लास्टर के तौर पे वो लगा सकते हैं आप। Then toothpaste के अंदर भी हम बात करते हैं, टूथपेस्ट जो है हमारे टूथ के प्रोटेक्शन के लिए काम करता है कि जो आप डेली हाइजीन के लिए टूथ के प्रोटेक्शंस के लिए जो इस टाइप के टूथपेस्ट वगैरह यूज़ करते हैं, तो टीथ प्रोटेक्शन के तौर पे भी ये काम करता है paste. फिर हम देखें उसका छठा नंबर का डिफरेंस, तो ointment जो है वो डायरेक्टली अप्लाई किया जाते हैं स्किन के ऊपर कि ये देखो ये वाला जो पर्सन डायरेक्टली स्किन के ऊपर ये ointment जो है वो लगा रहे हैं। तो यूजुअली जितने भी ointment प्रिपरेशन है वो डायरेक्टली अप्लाई किए जाते हैं on the skin and use for the external use, कि एक्सटर्नल यूज़ के तौर पे डायरेक्टली आप उनको स्किन के लेयर्स पर ही जो है वो अप्लाई कर देते हैं। जबकि जो क्रीम्स के अंदर नॉर्मल वेनिसिंग cream जो होते हैं as well as foundation cream वो तो आप डायरेक्टली अप्लाई करेंगे, बट जो वजाइनल क्रीम्स आती है are usually apply with plastic applicator. यहाँ पे देखो ये वाला ये जो प्लास्टिक एप्लीकेटर आप देख रहे हैं, तो ऐसे ये प्लास्टिक एप्लीकेटर को यूज़ करके ये वजाइनल क्रीम्स जो है वो vaginal area as well as vaginal cavity के अंदर अप्लाई किया जाए। कि जब आपको कैविटी में अच्छे से अप्लाई करनी है मेडिकेशन ये cream, तो आप एप्लीकेटर यूज़ करोगे और वजाइना के आउटर रीजन्स के अंदर समझो कि आपको मेडिसिन लगानी है तो वो आप डायरेक्टली लगा सकते हैं, बट स्पेशली एप्लीकेटर उनके साथ दिया जाता है कि जब आपको वजाइना के इंटरनल कैविटी के अंदर भी मेडिकेशन को अप्लाई करना है तो ये वजाइनल cream के लिए एप्लीकेटर दिया जाता है। फिर paste की बात करें तो जो अन्नास paste हम कहते हैं कि जिसको जिंक जिलेटिन paste भी कहा जाता है, तो अप्लाई विथ स्पैचुला और ब्रश कि देखो यहाँ पे लेग के पोर्शन के अंदर यहाँ पे ये जो जिंक जिलेटिन paste लगाई हुई है और उसके ऊपर ये आप अच्छे से बैंडेज किया हुआ देख सकते हैं। तो अफेक्टेड पार्ट के ऊपर protective एक्शन देने के लिए and for their ability to absorb serous discharge from skin lesions के हम समझो कि इस तरह के स्किन के अंदर से जो सीरम वगैरह कई बार बाहर आता है जिसको हम कहते हैं सीरस डिस्चार्ज होते हैं, तो उसको अच्छे से एब्जॉर्ब करवाने के लिए ऐसे ये जो प्लास्टर की, ये जो आप देख रहे हो कि ये प्लास्टर का आ जाएगा कि एक प्लास्टर टाइप जो लेयर है वो आपके स्किन के ऊपर लगा सकते हैं बाय यूजिंग स्पैचुला और brush to the affected part की जो अन्नास paste हम जब कहते हैं, जिंक जिलेटिन paste जो आप कहते हैं, तो ये हुआ paste. फिर जो हम देखें उसके दूसरे कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस, तो सातवें नंबर के पॉइंट में आप अच्छे से देखो तो not absorb, not easily absorb and stay long time on the skin. अब ointment क्या है, आपने देखा कि काफ़ी ऑयली प्रिपरेशन है जिसके कारण वो इजीली एब्जॉर्ब नहीं होगा और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक आपकी स्किन पर रहेगा, जिसके कारण उसका हीलिंग पावर कैसा रहेगा, लो, बिकॉज एब्जॉर्प्शन कम है। कि देखो एब्जॉर्ब जो है वो कैसी होती है, काफ़ी स्लो होती है, तो एब्जॉर्प्शन स्लो होता है जिसके कारण उसका हीलिंग पावर कैसा हम कह सकते हैं, लो। जबकि cream के अंदर आप देखें क्विकली एब्जॉर्ब होती है and stay less time on the skin as it absorb the fast, जिसके कारण उसका हीलिंग पावर काफ़ी फास्ट मिलेगा। Paste के अंदर आप देखो तो paste में भी ointment जैसा ही हाल है कि take time to absorb and stay long time on the skin, कि जैसे प्लास्टर जो आप बनाते हैं तो जब जिंक जिलेटिन paste की हम बात करते हैं तो वो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक रहता है एंड अब एब्जॉर्प्शन स्लो होगा तो ऑब्वियसली हीलिंग पावर जो है वो लो होगा। फिर सात और आठ नंबर का पॉइंट दोनों कंबाइन में आपने समझ लिए। नौ नंबर का पॉइंट समझिए तो more quick and viscous, sorry more thick and viscous. Ointment कैसे है, काफ़ी थिक है और विस्कस भी है, जबकि cream काफ़ी थिन रहती है एंड लेस विस्कस हम कह सकते हैं कंपेयर टू द ointment. यहाँ पे ये दोनों के कंपेयर में तो ointment पे कंपेयर में Cream जो है वो काफ़ी थीन कही जाएगी, लेस विस्कस कही जाएगी एंड paste तो काफ़ी थिक प्रिपरेशन से बहुत थिक होती है वो। दस नवा नंबर का पॉइंट देखें तो ointment कैसे है, ट्रांसल्यूसेंट अपीयरेंस होता है। क्रीम्स कैसी होती है, मिल्की वाइट होती है एंड paste कैसे होते हैं, ओपाक, मतलब कि कंप्लीटली नॉन ट्रांसपेरेंट होती है paste, जबकि ointment कई बार सेमी ट्रांसपेरेंट होते हैं जिसके कारण उनको ट्रांसल्यूसेंट कहा जाता है। और cream जो है वो मिल्की वाइट होती है कि जो ओरिजिनली जब क्रीम्स बनते हैं तो मिल्की वाइट होते हैं, बट कई बार समझे कि उसके अंदर कोई कलर्स वगैरह ऐड करके ऑफ वाइट कलर या फिर लाइट ब्राउन जैसे कलर भी प्रोड्यूस किए जाते हैं। ग्यारहवा नंबर का पॉइंट समझे तो high concentration of oil in a formulation, कि पेट्रोलियम जेली उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में है तो ऑयल कंटेंट ज़्यादा होता है आपके ointment के अंदर, जबकि cream के अंदर low concentration of oil is it is emulsify, कि इमल्सिफिकेशन होने के कारण ऑयल काफ़ी कम रहता है। एंड paste के अंदर तो बहुत ही कम ऑयल या फिर कुछ paste ऐसी बनी जाती है कि विदाउट ऑयल, उनके अंदर कोई ऑयली इंग्रेडिएंट ही नहीं होता। और ट्वेल्व नंबर का पॉइंट देखें तो ये थिकनेस के रिलेटेड है कि थिकनेस काफ़ी ज़्यादा है, थिक होते हैं, विस्कस होते हैं, जिनके कारण lower spreadability and require rubbing to spread, कि ointment को आपको स्प्रेड करना है तो आपको रबिंग करना पड़ेगा अच्छे से, बिकॉज उसकी स्प्रेडेबिलिटी कितनी है, कैसी है, लोअर है कंपेयर टू द cream. जबकि cream का आप देखो काफ़ी सॉफ्ट होती है, विस्कोसिटी उसकी जैसे हम कहें तो लेस विस्कस कहा जाएगा, थीन कहा जाएगा कंपेयर टू ointment, तो उसको ईजिली अप्लाई कर सकते हैं, उसकी स्प्रेडेबिलिटी कैसी होती है, काफ़ी हाई होती है। एंड paste के अंदर as they are very thick, paste कैसे होते हैं, काफ़ी थिक होते हैं, जिसके कारण वो उसके अंदर डिफिकल्टी होती है स्प्रेड करने में। इसीलिए देखो ये जो paste के स्प्रेड करने के लिए ब्रश दिया जाता है, स्पैचुला जैसा दिया जाता है कि जिससे ईजिली आप अफेक्टेड एरिया के ऊपर उसको स्प्रेड कर सके। तो ये था special lecture about the difference between ointment, cream and paste की, जिसके अंदर हमने टोटल ट्वेल्व ऐसे पॉइंट डिस्कस किए कि जिससे आप ointment, cream and paste को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो ये जो लेक्चर नोट्स होते हैं सब्जेक्ट वाइज अच्छे से पीपीडीएफ एंड पीपीटीज जो लेक्चर की आप रैपिड रिवीजन नोट्स के साथ अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS ऐप ऊपर एक्सेस कर सकते हैं। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, TEST SERIES and the VIDEO LECTURE on PHARMAROCKS mobile application. तो अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं तो ज़रूर से डाउनलोड करिए Android application, Google Play Store पर से आसानी से मिल जाएगी। एंड APPLE iPhone है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें। दोनों के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। So good luck and all the best.